नमस्ते, मेरा नाम डॉक्टर Nishant Yagnick है। मैं Senior Consultant न्यूरोसर्जन हूँ Manipal Hospital Gurugram में। आज हम कोशिश कर रहे हैं कि लोगों के बीच में ये जागरूकता आ, आ, में हेल्प करना कि जिसमें लोगों को पता चले कि स्ट्रोक एक ट्रीटेबल बीमारी है। एक्चुअली क्या है कि बहुत लोगों को अभी भी लगता है कि स्ट्रोक का कोई ट्रीटमेंट नहीं है। लोगों को ये समझ भी नहीं आता कि ब्रेन स्ट्रोक है क्या। तो इस छोटे से टॉक में मैं आपको दो तीन चीज़ें बताऊंगा। एक, स्ट्रोक क्या होती है। दो, स्ट्रोक पहचानते कैसे हैं। तीन, स्ट्रोक में सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या है। और चार, हमारे पास क्या थेरेपीज हैं। उसके साथ साथ हमारे कुछ पेशेंट्स भी हैं जिनकी बातें सुन के आप समझ जाओगे कि स्ट्रोक से सिर्फ लड़ना ज़रूरी नहीं है, उसके ऊपर विक्ट्री भी पाई जा सकती है। पहली चीज़, स्ट्रोक क्या है। सबने हार्ट अटैक के बारे में सुना है। ब्रेन स्ट्रोक ब्रेन का हार्ट अटैक है। बेसिकली दो टाइप के स्ट्रोक होते हैं। एक में खून जाना बंद हो जाता है ब्रेन में और दूसरे में खून की नस फट जाती है। ब्रेन इतनी कॉम्प्लेक्स चीज है कि हार्ट अटैक में तो आपको पता चल जाता है कि हार्ट अटैक हो रहा है। एक आदमी अपना हार्ट पकड़ के बोलता है कि मेरे को दर्द हो रहा है, घुटन हो रही है, लेकिन स्ट्रोक में बहुत बार बोलने की शक्ति ही चली जाती है। इसलिए part number two, brain stroke को पहचानना कैसे है, इसके बारे में मैंने ब्रेन स्ट्रोक के अवसर पे एक आर्टिकल भी लिखा है, लेकिन आपको मैं बताना चाहता हूं बहुत सिंपल शब्दों में, बी फास्ट। बी मतलब कि पेशेंट को बोलने की शक्ति पेशेंट की कम हो जाती है। पेशेंट आपको बहुत बार आपके सामने बैठा होगा, बहुत बार आपका बॉस बैठा होगा या आपका फ्रेंड बैठा होगा जो अचानक से बोलना बंद कर देगा, या उसकी स्पीच स्लर्ड हो जाएगी, या उसको बार बार सेम ही बात बोलता रहेगा और आपको समझ आ जाएगा कुछ ना कुछ गलत हो रहा है। E for eye signs. Eye signs मतलब अचानक से बोलेंगे कि मुझे धुंधलापन दिख रहा है, देखने में मुश्किल हो रही है। फास्ट मतलब फेस, एफ फॉर फेस, कि मुंह में हल्का सा टेढ़ापन चालू होगा और ये टेढ़ापन ही सबसे पहली साइन होती है बहुत बार। ए से आपके हाथ पैर की मतलब आपका बहुत बार वीकनेस चालू हो जाती है, बट वीकनेस चालू होने से पहले ही आपको ब्रेन स्ट्रोक पहचानना है और ये आप पहचान पाते हो बिकॉज पेशेंट बहुत बार एक साइड में हो जाता है। आपको अचानक से लगे, वो बोलेंगे कि मैं सीधा नहीं हो पा रहा हूं, इसका मतलब एक स्ट्रोक हो रहा है। एंड एस और टी हमें है, टी इसलिए है क्योंकि टाइम, और इस चीज के लिए हम थर्ड पॉइंट पे आते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है ब्रेन स्ट्रोक में, वो है टाइम। ब्रेन में time is equal to brain, ये आप दिमाग में याद रख लीजिएगा। ब्रेन स्ट्रोक को पहचानना और टाइम पे लोगों को लेके आना हॉस्पिटल फर्स्ट एड का पार्ट हो चुका है, इतना इंपॉर्टेंट चीज है। इसको स्कूलों में पढ़ाया जा रहा है आजकल।
टाइम जैसे जैसे निकला जाता है, ब्रेन उतना उतना स्ट्रोक की जकड़न में आ जाता है। और याद रखिएगा कि एक बार, बहुत बार ब्रेन में जो चीज़ चली जाती है बहुत समय आता है, लगता है उसको वापस आने में। तो अगर हम उस चीज़ को बचा सकें पहले ही, तो विश्वास रखिएगा ऐसे पेशेंट्स जो बोल नहीं पाते हैं, मुंह टेढ़े के साथ आते हैं और हाथ पैर की कमजोरी के साथ हमारे पास आते हैं, within about half an hour, one hour वो अब बिल्कुल नॉर्मल होके अपने अपने फ्रेंड्स और फैमिली से मिलते हैं और एक ऐसी चीज़ से बच जाते हैं जिसमें से पूरी लाइफ उनकी चेंज होने वाली है और साथ वालों की और भी ज़्यादा चेंज होने वाली है। सो, तीसरी चीज़, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो स्ट्रोक में है वो टाइम है। आपको इमीडिएटली ऐसे सेंटर पे आना है जहां पर न्यूरो की फैसिलिटीज़ हैं, रैपिड रिस्पॉन्स है उस न्यूरो की फैसिलिटीज़ का, ट्रीटमेंट जल्दी चालू हो सके, और ये प्रिपेयर्ड और अच्छी फैसिलिटीज़ में ही होता है। एंड आखिरी चीज़, हमारे पास ट्रीटमेंट क्या है ब्रेन स्ट्रोक के? बहुत लोगों को लगता है कि भाई ब्रेन स्ट्रोक हो गया, लकवा हो गया, तो अब तो क्या ही होना है पेशेंट का। ऐसा बिल्कुल नहीं है। ब्रेन स्ट्रोक होने के बाद भी थेरेपीज हैं और उसके दौरान भी थेरेपीज हैं। जो दौरान वाली थेरेपीज हैं उसमें दवाई से भी आता है इलाज, उसमें खून की नलियों के अंदर तार डाल के भी ब्रेन स्ट्रोक का क्लॉट तोड़ा जा सकता है, जिस तरीके से स्टेंट डाला, डाला जाता है। तीसरी चीज़, इसके लिए ऑपरेशन भी होते हैं। जो खून की नस फटने वाले ब्रेन स्ट्रोक होते हैं उसमें मैं स्पेशली एक छोटे से चीरे से एंडोस्कोप डाल के, दूरबीन डाल के, छोटे छोटे चीरों से हम बिल्कुल बड़े बड़े ब्रेन हेमरेज और ब्रेन क्लॉट आजकल निकाल सकते हैं, और निकाले भी हैं और बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं। चीज़ें जो 20 साल पहले नहीं थी वो अभी रूटीनली यूज़ हो रही हैं, सक्सेसफुली यूज़ हो रही हैं, और पेशेंट्स जो 20 साल पहले अस्पताल आते नहीं थे या आके भी बचते नहीं थे, आजकल चलते फिरते घर जा रहे हैं। तो on the occasion of brain World Stroke Day, I want to tell you कि आप सतर्क रहिए, ब्रेन स्ट्रोक को पहचानने के बारे में आप पढ़िए, क्योंकि आपका एक छोटा सा ये एक्शन कि उसको टाइम पे पहचानना और टाइम पे सही सेंटर में लेके आना, आपके फादर की, मदर की, फ्रेंड की, बॉस की, कॉलीग की, वाइफ की जान बचा सकता है। और यही है फ़र्क between a good centre and a average centre. और हमारे अच्छे सेंटर में आपको बहुत अच्छा इसका रिस्पॉन्स मिलेगा। So I would like to say thank you and be fast.